हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज दिनांक 8 अक्टूबर 2024 है और आज आपका Bihar Beltron DEO first shift का दोस्तों पेपर समाप्त हो चुका है। दोस्तों आज के एग्जाम में यानी कि फर्स्ट शिफ्ट के पेपर में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे हम उसी तरह के क्वेश्चंस का यहाँ पे सटीक एनालिसिस करने वाले हैं और उसका सटीक रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों आज के एग्जाम में जो ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे M S PowerPoint, M S Word, M S Office, M S Excel, mail tab और आपका बेसिक कंप्यूटर नॉलेज से आपके दोस्तों क्वेश्चंस को पूछे गए थे। दोस्तों हम उन सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे सटीक एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए बिना कुछ देरी के हुए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आपका एग्जाम आने वाले किसी भी एग्जाम डेट में है तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा और ये नोट कीजिएगा कि बिहार बेल्ट्रॉन डीईओ किस तरह के प्रश्न आपके पूछ रहे हैं और कहाँ से ज़्यादातर प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पूरे डिटेल्स डिस्कशन के साथ उन सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे सटीक एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपके एग्जाम में एक एक्सेल से क्वेश्चन पूछा गया था, ये देखिए, निम्नलिखित में कौन एमएस एक्सेल वर्कशीट में ऑटो शेप में आपका उपस्थित नहीं होता है। ठीक है, आपको बताना है कि एक्सेल के वर्कशीट में ऑटो शेप जो होता है उसमें कौन उपस्थित नहीं होता है। ऑप्शन दिया गया था flow chart, basic shape, block arrows और आपका बार चार्ट। ठीक है, तो इसकी अगर हम राइट आंसर की दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात कर लें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों बार चार्ट। जो बार चार्ट होता है वो आपका एक्सेल के वर्कशीट के ऑटो शेप में दोस्तों आपका ये नहीं पाया जाता है। तो सबसे पहले हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि जो आपका शेप होता है वो किस ग्रुप के तहत आता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो शेप जो होता है ये आपका इंसर्ट, ये आपका टैब हो गया, ये आपका इलेक्ट्रेशन ग्रुप हो गया, इसी के अंतर्गत दोस्तों आपका ये शेप पाया जाता है। जैसे कि आप हम छोटी सी कर्सर पर क्लिक करेंगे तो ये जो आपके यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहा है ये वाला स्क्रीनशॉट, ये ऐसा आपका ब्लैक रो ऐसा आपका दोस्तों ओपन होकर आएगा। ठीक है, तो इसके अंतर्गत यहाँ पे देख सकते हैं कि बेसिक शेप्स पाए जाते हैं और आपका ब्लॉक एरो पाया जाता है, जो कि आपके बेसिक शेप्स और ब्लैक एरो आपके ऑप्शंस में दिए गए हैं। इसके बाद आपका इक्वेशन शेप्स इसमें इसके अंतर्गत पाए जाते हैं और आपका फ्लो चार्ट भी इसके अंतर्गत पाया जाता है। ठीक है, और जैसे हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो वहां पे हमें बार चार्ट देखने को कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 4 यानी कि बार चार्ट। दोस्तों इसी तरह से हम हर एक क्वेश्चन को यहाँ पे डिटेल्स डिस्कशन के साथ आपको कराने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए ज़्यादातर हेल्पफुल होने वाला है जिनका एग्जाम दोस्तों अभी नहीं हुआ है। आने वाले एग्जाम डेट्स में यहाँ से 4 से 5 क्वेश्चन 100% इसी बेस पे दोस्तों पूछ ले जाएंगे, ये हमारी दोस्तों गारंटी है, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे से तरीके से हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हुए हैं। दोस्तों ज़्यादातर क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि हाल ही के स्टाइल में दो पैराग्राफ के बीच, सॉरी एक ही स्टाइल के दो पैराग्राफ के बीच की जगह को हटाने के लिए एम एस वर्ड 2016 में किस फंक्शन का आपका चयन किया जाना चाहिए, ठीक है। आपको एक ही स्टाइल के दो पैराग्राफ आपके पास है, उसके बीच की जगह को आपको हटाना है, तो एक्सेल में, सॉरी एम एस वर्ड में किस फंक्शन का आपका चयन किया जाना चाहिए। तो उसमें दोस्तों एक फंक्शन का चयन किया जाना चाहिए जिसका फंक्शन है आपका layout, paragraph, indent and spacing, dot and space in same style paragraph, ठीक है। जो कि आपके ये, ये विकल्प जो दिया गया आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया गया layout, paragraph, indent and spacing, dot and space in same style paragraph, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि नीचे आप लोग स्क्रीनशॉट में भी देख रहे होंगे, ये आपका जो स्क्रीनशॉट है एमएस वर्ड का है, ये आपका दोस्तों लेआउट टैब हो गया, इसी का अंतर्गत आपका पैराग्राफ ग्रुप हो गया, ठीक है। यही आपका दोस्तों लेफ्ट राइट और आपका बिफोर आफ्टर दिया गया, यहाँ पे इंडेंट दिया गया है, ठीक है, जो कि इंडेंट और स्पेसिंग दिया गया, इसी से दोस्तों आप लोग बीच की डिस्टेंस को हटा सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन देखिए, इससे पहले दोस्तों अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन देखिए कि एक्सेल 2016 फाइल में किस मेनू में एक नई सीट बढ़ाई जा सकती है। आपको बताना है कि 2016 में किस मेनू से आपकी दोस्तों एक नया सीट को यहाँ पे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा आपका होम मेनू में इंसर्ट टैब से, ठीक है। होम मेनू में आप इंसर्ट टैब से जाकर फाइल एक सॉरी एक नया सीट को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे इस, इस स्क्रीनशॉट में आप देख रहे हैं, ये आपका होम मेनू हो गया, इसमें दोस्तों आपके बाकी सभी आपके जो टैब होते हैं मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके स्टाइल ग्रुप में, ठीक है, स्टाइल में ग्रुप में आपका जो इंसर्ट टैब होता है, इसी के अंतर्गत आप insert cell, sheet row, columns, यहाँ पे इंसर्ट सीट, ठीक है, इंसर्ट सीट, इसी से दोस्तों आप किसी भी सीट को यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि होम मेनू में इंसर्ट टैब से, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन एक दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। एमएस वर्ड 2016 में किसी टेबल तालिका में चयनित टेक्स्ट की दिशा को बदलने के लिए निम्नलिखित में कौन सा विकल्प आपका सही है। आपको बताना है कि इसमें कौन सा विकल्प जो है आपका सही है। तो विकल्प सही जो है आपका सिलेक्ट को टेक्स्ट करेंगे, यानी कि टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके टेक्स्ट को डायरेक्शन चेंज कर देंगे, ठीक है। तो उसके दिशा आपका दोस्तों बदल जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर फोर में यहाँ पे आपका दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन ये भी आपका एक्सेल से पूछा गया था। देखिए कि एक्सेल 2016 वर्क बुक कार्य पुस्तिका को निम्न में से किस मेनू में संरक्षित किया जा सकता है, यानी कि संरक्षित का मतलब होगा कि उसको सुरक्षित कर, किया जा सकता है, यानी कि उसमें पासवर्ड लगाया जा सकता है। तो फाइल एंड रिव्यू, ठीक है, फाइल एंड रिव्यू इसका दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, एक्सेल फाइल पर पासवर्ड यानी कि एनक्रिप्शन को हटाने का एक तरीका क्या है? यानी कोई भी एक्सेल सीट पर अपने पासवर्ड को लगा है तो उसको हटाना है तो उसका तरीका आपको बताना है क्या है। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा दोस्तों कि वर्क बुक को खोलने के लिए पासवर्ड डालना होगा और फिर परमिशन पे क्लिक करना होगा। वहां पे एनक्रिप्ट विथ पासवर्ड वर्क्स में बने पासवर्ड को डिलीट करना होगा। इसके बाद आपका पासवर्ड हट जाएगा, जो कि यह विकल्प आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एमएस एक्सेल में आप डैश कमांड का उपयोग कर एक सेल से दूसरे सेल में सूत्र को दोस्तों आपको कॉपी कर सकते हैं। दोस्तों बहुत इजी क्वेश्चन है, control plus C, sir control plus C से हम किसी भी टेक्स्ट को कॉपी, कंट्रोल ए से किसी भी चीज को हम सिलेक्ट, सिलेक्ट ऑल करते हैं, ठीक है। कंट्रोल बी से किसी भी चीज को यहाँ पे हम बोल्ड करते हैं और कंट्रोल डी से किसी भी चीज को हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है, डिलीट करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option number C, control plus C. अगला क्वेश्चन देखिए आपका पावर पॉइंट से कि पावर पॉइंट में स्लाइड के डैश तत्व में स्लाइड की मुख्य सामग्री आपका दोस्तों होती है। तो दोस्तों आपका टाइटल्स में होती है, जो आपके टाइटल्स में जो होती है सभी सामग्रियां वहां पे अवेलेबल होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एम एस वर्ड 2016 में मेल मर्जर में सिलेक्ट रेसिपिएंट के तहत निम्नलिखित में कौन सा आपका उपलब्ध नहीं होता है, ठीक है। आपको बताना है कि मेल मर्ज के जो आपका सिलेक्ट रेसिपिएंट होता है उसके तहत कौन सा यहाँ पर विकल्प जो है उपलब्ध नहीं होता है। तो उसमें लिस्ट का डिफॉल्ट का प्रयोग करें, यानी कि यूज डिफॉल्ट लिस्ट जो होता है वो आपका विकल्प यहाँ पर नहीं होता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एक्सेल के 2016 में डिलीट के ड्रॉप डाउन बटन के तहत डैश विकल्प का उपयोग चयनित कलम में चयनित कलम को हटाने के लिए दोस्तों किया जाता है, ठीक है। तो चयनित कलम को हटाने के लिए किया जाता है डिलीट सीट कलम्स का प्रयोग, ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर दो में यहाँ पे दिया गया है डिलीट सीट कलम्स, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा इंटरनेट पर कंप्यूटर या सर्वर का एक नाम है? तो आपका होस्ट हो जाएगा, ठीक है, होस्ट जो आपका कंप्यूटर और सर्वर का एक नाम होता है। अगला क्वेश्चन कि डैश जो है प्रीडिफाइंड पूर्व परिभाषित सूत्र है और एक्सेल में पहले से ही आपका दोस्तों उपलब्ध है, कौन सा? तो फंक्शंस, ठीक है। फंक्शंस जो होते हैं पूर्व परिभाषित आपका सूत्र होते हैं जो कि आपके एक्सेल में पहले से अवेलेबल होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि डैश एक मानक फोन लाइन और मॉडेम का उपयोग करके कंप्यूटर और आईएसपी के बीच स्थापित एक अस्थायी और ऑन डिमांड कनेक्शन है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका दोस्तों डायल अप एक्सेस, ठीक है। राइट आंसर की दोस्तों बात करते हैं आपका dial dial up dial up access हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए कि प्रेजेंटेशन बनाने के लिए इनबिल्ट डिजाइन यानी कि अंतर्निहित अभिकल्पित फाइल को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों फाइल को कहा जाता है आपका सैंपल टेम्पलेट्स, ठीक है। प्रेजेंटेशन बनाने के लिए अनबिल्ड डिजाइन को दोस्तों कहा जाता है सैंपल टेम्पलेट्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन, टेक्स्ट प्रकटन को बदलने के लिए इनमें से किस टूल बार में बटन्स दोस्तों आपका होते हैं? तो फॉर्मेटिंग यानी कि स्वरूपण, ठीक है। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि फॉर्मेटिंग यानी कि स्वरूपण, ठीक। अगला देखिए, रिबन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को डिस्प्ले यानी कि प्रदर्शित करने और मिनिमाइज यानी कि छोटा करने के लिए किसकी कॉम्बिनेशन का प्रयोग किया जाता है? तो यानी कॉम्बिनेशन शॉर्टकट कुंजी आपको बताएं तो कंट्रोल प्लस एफ वन, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों कंट्रोल प्लस आपका एफ वन, ठीक। अगला देखिए, एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड को व्यवस्थित करने यानी कि स्थानांतरित करने या कॉपी करने के लिए किस क्षेत्र का उपयोग आपका किया जाता है? तो, तो राइट आंसर की अगर बात कर ले तो यहाँ पे हो जाएगा आपका स्लाइड्स पेन, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो आपका फोर में दिया गया है स्लाइड्स पेन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किस चरण में हम मेल मर्ज में एक नई रेसिपिएंट लिस्ट दोस्तों बना सकते हैं? तो मेल मर्ज को एक नई रेसिपिएंट लिस्ट बनाने के लिए हमें तीसरा चरण सेलेक्ट करना होगा, जिसमें आपका सिलेक्ट रेसिपिएंट का विकल्प होता है। तो राइट आंसर आपका दोस्तों तीसरा चरण सिलेक्ट रेसिपिएंट को हमें चयन करना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एम एस वर्ड के किसी टेक्स्ट पर कोई भी एक्शन जैसे कॉपी करना, हिलाना आदि करने के पहले आपको टेक्स्ट को डेड करना होगा, यानी कि टेक्स्ट को डैश करना होगा, यानी किसी भी चीज को टेक्स्ट को हमें कॉपी करना हो, चाहे डिलीट करना हो, चाहे उसको कट कॉपी पेस्ट कुछ भी करना हो, तो उसे हमें सेलेक्ट क्या करना होगा, पहले उसे टेक्स्ट को पहले हमें सेलेक्ट करना होगा, तभी हम उस टेक्स्ट को दोस्तों कॉपी कर सकते हैं या उसको कट कर सकते हैं या उसको हम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए, लंबाई अक्षरों का उपयोग या संख्या के संबंध में पासवर्ड पर कोई प्रतिबंध नहीं है। हालांकि पासवर्ड जो है एम एस एक्सेल में डैश है, तो एम एस एक्सेल में कैसा वो आपका केस सेंसिटिव है, ठीक है, केस सेंसिटिव, जो कि आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका केस सेंसिटिव, ठीक। अगला देखिए, 36 बार उपयोग करके डेटा की तुलना करने के लिए उपयोग किए जाने वाले एक प्रकार के चार्ट्स को क्या कहा जाता है? तो जो आपके 36 बार के जो डेटा होते हैं उसे हम बार चार्ट कहा जाता है, ठीक है, बार चार्ट। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि बार चार्ट, ठीक है। दोस्तों ये था कुछ BIHAR BELTRON DEO के एग्जाम में इसी तरह के पूछे गए प्रश्न। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार विजिट किया चैनल सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के लिए शेयर कीजिए। Thanks for watching this video. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।